Hello friends, welcome to Anubha study facts. आज हम E V S की N C E R T class fourth की समरी करने वाले हैं गाइस, जिसमें मैं बिल्कुल एक एक पॉइंट्स आपको अच्छे से बताऊंगी। वीडियो पसंद आए तो like, share and do subscribe my channel. Let's get started. First है, लोग एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए बांस और रस्सी के पुल का उपयोग करते हैं। तो कहाँ के लोग? असम के लोग। लोग एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए ट्रॉली का उपयोग करते हैं, तो कहाँ के? लद्दाख के लोग। फिर है, लोग एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए वेल्लम जैसे लकड़ी की बनी एक छोटी नाव होती है, तो केरल के लोग उपयोग करते हैं। बच्चे ऊँट गाड़ी का प्रयोग स्कूल जाने के लिए करते हैं, तो कहाँ के? राजस्थान में। ऐसे जानवर जिनके कान, खाल व बाल होते हैं वे बच्चे देते हैं, और जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते, उनके शरीर पर बाल नहीं होते, वे अंडे देते हैं। नेक्स्ट है, पक्षी के सर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद होते हैं। अधिकांशतः ये पंखों से ढके रहते हैं। ये सुनने में पक्षी की मदद करते हैं। नेक्स्ट, जानवरों की खाल पर जो अलग अलग डिजाइन होती है उसका कारण है उनके शरीर पर बालों का होना। जो जानवर होते हैं उनके शरीर पर जो रोम होते हैं, जो बाल होते हैं, उन्हीं उसी की उपस्थिति के कारण उनकी खाल पर अलग अलग डिजाइन्स होती हैं। गाइज, आपको सी सी टेट में एज it is बिल्कुल ये सेम पॉइंट्स जो मैं आपको करा रही हूँ वो क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। फिर बात आती है अब हाथी की। एक बड़ा हाथी एक दिन में सौ किलोग्राम तक पत्तियां व झाड़ियां खा सकता है। हाथी एक दिन में दो से चार घंटे सोते हैं। हाथी के कान जो होते हैं वो पंखे की तरह काम करते हैं। फिर है, हाथियों के झुंड में केवल हथनी व बच्चे रहते हैं और एक झुंड में दस से बारह हथनियां व बच्चे होते हैं। हाथी के झुंड में चौदह पंद्रह वर्ष तक ही रहते हैं एक झुंड में, फिर वे झुंड छोड़ देते हैं और अकेले रहने लगते हैं। और तीन महीने का जो हाथी का बच्चा होता है उसका वजन दो सौ किलोग्राम होता है। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि ये एग्जाम में किस तरीके से पूछा जाता है। ये जो सात पॉइंट्स है गाइज, आपको एग्जाम में कोई भी तीन पॉइंट्स इससे रिलेटेड दे देगा और एक पॉइंट कुछ भी अलग दे देगा और कहेगा कि आपको इसमें फॉल्स छांटना है कि हाथी से कौन सी बात रिलेटेड नहीं है। जैसे यहाँ पर उन्होंने दे दिया सौ किलोग्राम पत्ती खाता है, दस से बारह हथनियाँ व बच्चे होते हैं, चौदह पंद्रह वर्ष तक ही रहते हैं और फिर झुंड छोड़ देते हैं, और जो हाथी है वो दस से बारह घंटे सोता है। अब इसमें फॉल्स छांटना है कि कौन सा गलत है। तो हम सबको पता है कि जो हाथी है वो केवल दो से चार घंटे सोता है, तो जो दस से बारह घंटे वाला जो ऑप्शन होगा वो रॉन्ग हो जाएगा।
तो अब आप समझ रहे होंगे कि भले ही ये देखने में बहुत सिंपल लग रहे हैं कि भाई ये क्या है, ये तो बहुत बच्चों की तरह है। तो गाइस ये थर्ड फोर्थ फिफ्थ की एन सी ई आर टी जो हम साइंस ई वी एस की कर रहे हैं वो बिल्कुल बच्चों के लिए ही बनाई गई और बच्चों के वे में ही बनाई गई है। लेकिन C TET, M P TET और यू पी टेट जहाँ ई वी एस का अच्छा खासा रोल है, वहाँ पर क्वेश्चंस गाइस इसी तरीके से पूछे जाते हैं। चार अलग अलग ऑप्शंस दे देंगे, फिर आपको ये छांटना रहेगा कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। जैसे अभी हमने वो वाला पढ़ा कि जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए अगर ट्रॉली है तो लद्दाख का लद्दाख के लोग वहाँ पर यूज़ करते हैं। वेलम का यूज़ कौन करता है तो केरला के लोग करते हैं। फिर उसके बाद अभी हमने बात करी कि भाई ऊँट गाड़ी का कौन उपयोग करता है तो राजस्थान में करते हैं। तो इस तरीके से guys question as it is देखने को मिले हैं। आप प्रीवियस ईयर सीटेट पेपर लगाकर ज़रूर देखिएगा। फिर बात आ जाती है खेजड़ी गांव की। तो खेजड़ी गांव कहाँ है तो राजस्थान में जोधपुर के पास है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। खेजड़ी गांव के लोगों को क्या कहा जाता है तो विश्नोई कहा जाता है। फिर बात आती है कि मधुमक्खी पालन या फिर मधुमक्खियां अंडे किस टाइम पर देती हैं, तो अक्टूबर से दिसंबर तक का जो टाइम होता है उस टाइम पर जो मधुमक्खियां होती हैं वो अंडे देती हैं। फिर बात आती है कि गांधीधाम कहाँ पर है तो अहमदाबाद में है। फिर है मडगांव कहाँ है तो गोवा राज्य में है। गोवा से केरल तक रेल के रास्ते मतलब बाय ट्रेन जाएं तो कितनी सुरंगें और कितने पुल आते हैं। गाइज एज it is ये एग्जाम में पूछा गया है तो बानवे सुरंगें व दो हज़ार पुल आते हैं। अगर आप ये फोर्थ क्लास की एन सी ई आर टी आज जब आप पढ़ेंगे फिर आप उसके बाद सीटेट की प्रीवियस ईयर उठाकर देखिएगा, आपको गाइज एज it is देखने को मिलेंगे। दो हज़ार से ग्यारह दो हज़ार ग्यारह से लेकर आप लगाइएगा तो आपको खुद समझ आ जाएगा कि कितना डिफरेंस आ जाएगा, आपके जो एक्यूरेसी है, जो आपके क्वेश्चन सही होने लगेंगे। जैसे मधुमक्खी पालन है, ये एज it is आपको दिया गया है कि अक्टूबर से दिसंबर तक जो है वो मधुमक्खी पालन होता है। इसके बाद अब हम बात करेंगे केरल में लोग पानी को पार करने के लिए दूसरी तरफ जाने के लिए फेरी नामक एक नाव है उसका उपयोग करते हैं। तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि कहाँ के लोग फेरी नाव का उपयोग करते हैं, तो आपको पता होगा कि केरल के लोग। या ऐसे पूछ लिया जाएगा कि केरल में जो लोग हैं वो पानी को पार करने के लिए या दूसरी तरफ जाने के लिए किस नाव का प्रयोग करते हैं, तो फेरी नाव का। फिर फूलों की घाटी किसे कहा जाता है या कहाँ है, तो फूलों की घाटी उत्तरांचल में है। फिर है उत्तर प्रदेश का जो कन्नौज जिला है वो इत्र के लिए मशहूर है। तो इत्र के लिए क्या मशहूर है, तो उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला। फिर गीजूभाई बधेका गुजरात में रहते हैं, उन्होंने बच्चों के लिए बहुत सी कहानियाँ लिखी हैं। तो भाई बच्चों के लिए कहानी लिखने वाले जो गीजूभाई बधेका है वो कहाँ रहते हैं, तो गुजरात में। आपको चार अलग अलग स्टेट के नाम दे देगा, एम पी, राजस्थान, यू पी, गुजरात, तो आपको पता होगा कि गीजूभाई बधेका गुजरात के हैं। फिर है कोयला अपना खुद का घोंसला नहीं बनाती है, वह कौवे के घोंसले में अपने अंडे देती है और कौवा अपने अंडे समझकर कोयले के अंडों को भी सेता है। तो आपसे पूछ लिया जाएगा और ये सीटेट में पूछा भी है कि कौन अपने स्वयं का घोंसला नहीं बनाती है, तो कोयल अपना स्वयं का घोंसला नहीं बनाती है, कौवे के घोंसले में अंडे देती है। अब हम बात करेंगे कर्णम मल्लेश्वरी की। ये भी आपको ऑप्शंस में पूछने मिलता है। हाथी वाला जो क्वेश्चन है वो भी आपको ऑप्शंस में पूछने मिलेगा। चार पांच चार आपको अलग अलग ऑप्शंस दिए जाएंगे, फिर आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा ऑप्शन सही है और कौन सा ऑप्शन गलत है। अब हम कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में बात करते हैं। ये एक वेट लिफ्टर हैं। दूसरी बात है ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। तीसरी बात है कि बारह वर्ष की उम्र से ही वजन उठाने का अभ्यास कर रही हैं और एक बार में एक सौ तीस किलोग्राम तक वज़न उठा लेती हैं और अभी तक इन्होंने उनतीस इंटरनेशनल मेडल जीते हैं। तो ये बात हो गई कर्णी कर्णम मल्लेश्वरी की। आपको क्वेश्चंस एज it is देखने को मिलेगा। अब हम मधुबनी पेंटिंग की बात करेंगे। ये चित्रकला का एक पुराना रूप है और बिहार में मधुबनी एक जिला है जहाँ त्योहारों और खुशी के मौक़ों पर घर की दीवारों और आंगन में चित्र बनाए जाते हैं। उस जिले मधुबनी जो नाम पड़ा है वो उस जिले की वजह से ही पड़ा है। ये चित्र चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं और वो रंग कहाँ से लाए जाते हैं तो नील, हल्दी, फूल के रंग आदि का इस्तेमाल करके वो रंग बनाए जाते हैं। मधुबनी एक पेंटिंग है और बिहार में मधुबनी एक जिला है जिस वजह से इसका नाम मधुबनी पड़ा। और ये क्यों मनाया जाता है, ये जो एक त्यौहार है तो खुशी के मौके पर घर की दीवारों और आंगन में चित्र बनाए जाते हैं। फिर उसके बाद कैक्टस, कैक्टस के कांटों के बीच अगर अपना कोई घोंसला बनाता है तो वो है फाख्ता। नालामड़ा कहाँ है तो नालामड़ा आंध्र प्रदेश में है। होलगुंडी कहाँ है तो कर्नाटक में है। ये एज it is आपको पूछने को मिल जाएगा, देखने को मिलेगा एग्जाम में। बरगद के पेड़ की जो लटकन है वो असल में इसकी जड़ें होती हैं और मुक्तापुर गांव आंध्र प्रदेश के पोचमपल्ली जिले में है। गाइस ये एज it is आपसे जो मैप वाले क्वेश्चन है वो एज it is पूछने को मिलते हैं कि नालमड़ा कहाँ है, आंध्र प्रदेश में, होलगुंडी कर्नाटक में और मुक्तापुर आंध्र प्रदेश में। फिर है डेजर्ट ओक की बात कर लेते हैं। ये एक पेड़ है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इस पेड़ की जड़ें जो होती हैं वो ज़मीन में इतनी गहराई तक होती हैं कि जब तक उनको पानी ना मिल जाए वो उतनी गहरी ज़मीन के अंदर चली जाती हैं। ये पा, जो पानी है वो पेड़ के तने में इकट्ठा रहता है। तो जहाँ कहीं भी पेड़ की जहाँ कहीं भी पानी की कमी होती है तो लोग बाग इस पेड़ के तने से पानी प्राप्त कर लेते हैं। पाइप वगैरह डाल के, पतली नली डालकर इस पेड़ के तने से लोग बाग जो होते हैं वो पानी इकट्ठा कर लेते हैं। और ये कहाँ पाया जाता है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये कहाँ पाया जाता है, ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो ये ये भी आपको डेजर्ट ओक से भी एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है।
अब बिहू फेस्टिवल की बात कर लेते हैं कि क्या है। तो आसाम का एक खास फेस्टिवल है। यहाँ त्योहारों चावल की नई फसल काटने पर ये मनाया जाता है। माघ बिहू चौदह पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है और आसामी कैलेंडर का ये दसवां महीना होता है। ठीक है, मेन बात जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम में जो पूछी गई है वो यही है कि जो बिहू फेस्टिवल है वो कहाँ का है, तो आसाम का है। और ये क्यों मनाया जाता है, तो जब आसाम के लोग इसे एक त्यौहार के रूप में मनाते हैं, जब वो चावल की जो नई फसल होती है उसके काटने पर ये एक फेस्टिवल मनाते हैं जिसका नाम इन्होंने क्या रखा है, बिहू। और माघ बिहू जो महीना होता है वो चौदह पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। और हमारे जो इंग्लिश कैलेंडर है वो जनवरी और आसामी कैलेंडर का वो दसवां महीना होता है। अब हम बात करेंगे अबू धाबी की। अबू धाबी एक जगह है जहाँ पर जो पेट्रोल से महंगा पानी मिलता है और जो पेट्रोल है वो पानी से अधिक पाया जाता है, इस वजह से जो पेट्रोल है वो पानी की अपेक्षा सस्ता होता है। उसके बाद है रेगिस्तान में केवल एक ही प्रकार के पेड़ देखे जा सकते हैं अबू धाबी में, वो है खजूर के पेड़, क्योंकि पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है तो वहाँ पर ग्रीनरी तो बहुत कम देखने को मिलेगी। और अबू धाबी में जो उपयोग किए जाने वाले जो पैसे होते हैं उनको दिरहम कहा जाता है। ये भी एग्जाम में पूछा गया। प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर जरूर लगाइएगा गाइस सीटेट के, और एमपीटेट में भी ईवीएस का जो ट्वेंटी मार्क्स का कंटेंट है, जिसे हम वर्ग तीन या ग्रेड थ्री संविदा कहते हैं, उसमें भी आपका ईवीएस का अच्छा खासा कंटेंट है। ट्वेंटी मार्क्स का ईवीएस आएगा और टेन मार्क्स की पेडागॉजी आएगी, तो वहाँ उस एस्पेक्ट में भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूपी टेट में भी जो ईवीएस है वो अच्छी खासी पूछी जाती है, तो आप लोगों के लिए यही है कि अगर आप अभी से थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते रहेंगे और जो मैं एनसीईआरटी की समरी करवा रही हूँ अगर आप वो कर लेते हैं तो बस I think more than sufficient हो जाएगा। कि आप इसको एक बार पढ़ने के बाद खुद से एक बार प्रीवियस ईयर सेट पेपर लगाइएगा, आपको खुद से एक डिफरेंस देखने को मिल जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और रही बात एनसीईआरटी की, तो एनसीईआरटी बच्चों के लिए बनाई गई, तो इसकी जो लैंग्वेज है वो बहुत ही सिंपल है। अब हम क्या पढ़ेंगे कि जो परेड होती है तो उसकी कमान किसने संभाली थी, तो पहली महिला जिन्होंने पूरी परेड की कमान संभाली थी वो लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म थी। और ये जो भारतीय नौसेना में ये डॉक्टर के पद पर पदस्थ थी। और पूरी परेड में कितने निर्देश होते हैं, तो छत्तीस निर्देश देने होते हैं, ये भी एग्ज़ाम में पूछा गया है। तो यहाँ पर गाइज हमने N C E R T class fourth E V S पर्यावरण की समरी कर ली है। मतलब एक इन शॉर्ट कहें तो संपूर्ण निचोड़ निचोड़ बिल्कुल मक्खन मक्खन निकाल लिया है, क्योंकि हमने बिल्कुल मेन फैक्ट्स को यहाँ पर डिस्कस करा है। जब आप प्रीवियस ईयर एग्जाम्स पेपर लगा कर देखेंगे तो आपको खुद से ही डिफरेंस देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट सेशन में हम क्लास फिफ्थ की एनसीईआरटी की समरी करेंगे। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, तभी आपके पास वो नोटिफिकेशन पहुंचेगा। बेल आइकन प्रेस करेंगे आप, तभी आपको न्यू वीडियो के अपडेट्स पता चलेंगे कि मैं कब कब वीडियो अपलोड करती हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना and do subscribe my channel. Thanks for watching this video.